किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज तारीख है 9 सितंबर 2020। मेरे पास तीन बेरी के पेड़ हैं, जो एप्पल बेर है उसके पेड़ हैं। किसान साथियों, मैंने पेड़ तो 10 मंगाए थे, लेकिन किसी कारण से मैं उनको लगा नहीं सका या मैंने वो उखाड़ दिए और केवल तीन पेड़ ये देखने के लिए लगाए हैं कि मेरे खाने के लिए होंगे, मेरे परिवार के लिए होंगे, और मैं इन पर पहले कुछ ज्ञान प्राप्त करना चाहता था कि इनकी देखरेख कैसे होती है। किसान साथियों, ये जो आप पेड़ देख रहे हैं, ये पेड़ देखिए पूरा, एक ये पेड़ है, ये पेड़ 10 फीट की दूरी पर लगे हुए हैं और एक वो तीसरा पेड़ है। ये तीन पेड़ हैं किसान साथियों। किसान साथियों, इसके बाद 10 फीट की दूरी पर मेरा ये जो तीन लाइन अमरूद की हैं, जो 10 बाई 10 पर है, वो है। किसान साथियों, इन तीनों पेड़ की स्थापना मैंने सितंबर 2018 में की थी। उसके बाद पिछले साल जब ये छोटे-छोटे पेड़ थे, इन पर फूल आए थे और मैंने वो फूल नहीं लिए और मेरे को ये भी पता नहीं था कि इनकी कटिंग करते हैं या देखरेख कैसे करते हैं। जो व्हाट्सएप पेड ग्रुप है उसमें एक और मेरे किसान साथी हैं, बलराम पाटीदार जी, वो भी उज्जैन के रहने वाले हैं, वो भी एप्पल बेर की बागवानी करते हैं। किसान साथियों, मैंने उनसे पूछा और जो उन्होंने मुझे बताया उसे देखकर मैंने क्या किया आपको दिखाता हूं कि ये पेड़ देखिए, इस पर मैंने लगभग एक फीट ऊपर, एक से सवा फीट पर यहाँ से कटिंग की थी इसकी, एक और ये दो, दो शाखाएं रखी थी। तो ये शाखा देखें कितनी मोटी हो गई, यहाँ से कटिंग की थी और उसके बाद इसमें इतनी शाखाएं फूटी थी कि मुझे बलराम जी ने बताया कि त्यागी जी उनमें से आप चार पांच शाखाओं का चयन कर लो। तो मैंने उनमें एक, दो, तीन और चार और ये पांच शाखाओं का चयन किया और छोड़ दिया। उसके बाद फिर मैं कटिंग करता रहा और ये एक देखे कितना अच्छा पेड़ बन गया। किसान साथियों, अभी पिछले हफ्ते मैंने इनमें कुछ शाखाओं को फिर काटा है। ये बहुत बड़ी हो गई थी, कुछ शाखाएं नीचे झुकने लगी थी, तो मैंने इनको काटकर इस प्रकार किया कि पता नहीं कितना फल आएगा। अब मैं आपको ये ध्यान से दिखाता हूँ, ये देखिए, आगे लाओ इसके पास, देखिए, इसमें फूल की शुरुआत हो गई है। ये सितंबर का पहला सप्ताह है और इसमें फूल आ रहा है। ये देखिए, बहुत फूल आ रहा है। अब इस हिसाब से इस पर बहुत एप्पल बेर आएगा, जिसे देखकर मैंने अपने कार्यकर्ताओं को कहा कि इन्हें सहारा देने के लिए आप इस प्रकार बांस की डंडी लगाएं। जो ये मेरे पास बांस की डंडी थी, इनको मैंने सहारा देने के लिए, ताकि ये नीचे ना ज़्यादा झुके। अगर और भी झुकेंगी तो मैं और भी लगा दूंगा। और मेरा विचार केवल इस पर इस साल ये देखने का है कि एक पौधे पर कितने फल आएंगे और ये फल किस प्रकार का है। किसान साथियों, जो मैंने नर्सरी की है, मुख्यतः उसमें अमरूद और नींबू के पेड़ हैं। कुछ किसान कहते हैं त्यागी जी हमें एप्पल बेर चाहिए। अगर आप देखो तो एप्पल बेर के पौधे 18-19 रुपये से लेकर 80 रुपये तक मिलते हैं। जो जोधपुर में एप्पल बेर की नर्सरी है, जो आईसीआर का सेंटर है, वो 50-56 रुपये का पेड़ देते हैं। तो ये कैसे संभव है कम्पीट करना कि मैं 10-20 रुपये में आपको पेड़ दे दूंगा। इसलिए मैं एप्पल बेर के पेड़ नहीं रखता। अगर मेरा ये प्रयोग सक्सेसफुल रहा तो अगले वर्ष से मैं अच्छे वाले एप्पल बेर के पेड़ रखने शुरू करूंगा। किसान साथियों, इनमें मैंने कोई ऐसी कार्रवाई नहीं की कि जो विशेष रूप से की गई हो। जून माह में मैंने इनको खाद दिया था जो अपने अमरूद में दिया था, गोबर की खाद थाला बनाकर और उसमें सिंगल सुपर फास्फेट और पोटास और मैग्नीशियम सल्फेट, ये तीन चीज़ें दी थी। मेरे कुछ पौधे ख़राब हो गए थे अमरूद के, जिन्हें मैं दिखाऊंगा कि ये क्यों ख़राब हुए थे, क्योंकि उनका टेस्ट मैंने लैब में कराया है और मुझे पता चला कि वे पौधे क्यों ख़राब हुए थे। मेरे 60 में से लगभग 40 पौधे ख़राब हो गए थे, वो मैं एक अलग वीडियो में बताऊंगा। इन पर कोई असर नहीं पड़ा। एक बार मैंने देखा कि इन पर कोई रोग आ गया था, ये जो है ये इस तरह से पत्ते देखिए ये खाए हुए थे, तो मैंने सिंपली दो एम एल डाईमेथियोट का इस पर स्प्रे कर दिया था। ये करीब मैंने दो महीने पहले किया था। अब इन पर कोई भी रोग नहीं है और मेरे पास एक गौमूत्र, लहसुन, हरी मिर्च, नीम के पत्ते और तंबाकू का एक मेरे पास पेस्टिसाइड है बना हुआ, बायो पेस्टिसाइड है, जिसे मैं दो परसेंट का करता हूँ। अब मैं पंद्रह दिन में एक बार उन पर करा दिया था इसको। किसान साथियों, इसके अलावा मैंने कुछ नहीं किया। अभी मेरे यहाँ रविवार को बारिश हुई थी और मैंने देखिए इन पर इस तरह से मिट्टी लगवा दी थी ताकि पौधे हिले नहीं। किसान साथियों, मेरे को कुछ किसानों ने लिखा था कि त्यागी जी आपके पास एप्पल बेर के पेड़ हैं, वो कैसे चल रहे हैं, आपने क्या कार्य किए हैं वो भी बताइए। मैंने इन पर कोई भी अतिरिक्त कार्य नहीं किया, जो अमरूद में किया वही इनमें किया। और मेरे ये पेड़ आप देखिए कितने अच्छे हैं, कितना बड़ा छतरक है इन पर, और मुझे लगता है कि इस पे बहुत मात्रा में फल आएगा। आप देखिए अगर आप ये इसका ये फ्लावरिंग के देखो जो अभी निकलने वाले हैं, बहुत मात्रा में है, बहुत मात्रा में है। इस पर ये पौधे मैंने जयश्री नर्सरी बनारस से लिए थे उसी वर्ष, और उन्होंने उस समय मेरे को अस्सी रुपये का एक पौधा दिया था। मैंने लगाए तो मैंने कहा चलो मुझे इसकी व्यवसायिक खेती तो करनी नहीं है, लेकिन मैं इन्हें लगाकर मेरे परिवार खाएगा, मेरे जो साथी हैं जो आते हैं वो खाएंगे, और इससे मैं लोगों की सहायता कर सकूंगा जो भी एप्पल बेर की खेती करना चाहते हैं। किसान साथियों, जो मैंने इनमें कार्य किए दो साल में, मैंने सब बता दिए, कोई विशेष कार्य नहीं किया। खाद दिया इनमें, जो अमरूद में देता था वही खाद इनमें दिया, और आज इनकी स्थिति है बिल्कुल रोग मुक्त पौधे हैं, मुझे कुछ भी नहीं लग रहा है। बस मैंने अभी ये बांस का इनको सहारा दिलवाया है।
किसान साथियों, मेरे को एक बार फिर आपसे निवेदन करना पड़ता है कि जब भी आपका कोई प्रश्न हो तो व्हाट्सएप पर पूरी डिटेल के साथ पूछें और मुझे फ़ोन कॉल न करें। आपको पौधे चाहिए तो जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है double nine one zero double three six one three eight, double nine one zero double three six one three eight, उस पर आप मेरे को मैसेज डालिए, मैं आपसे बात करूँगा। दूसरी बात, अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो सवाल में पूरी जानकारी आप मेरे को दीजिए, फोटो दीजिए, पौधे के बारे में बताइए, जैसा कि इस प्रारूप में मैंने बताया। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स में अवश्य बताएं, और इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।